अस्सलाम वालेकुम। अच्छा भाई, टॉपिक का नाम है Protective Protein, जो कि बहुत आसान और सिंपल से टॉपिक है immunity के लिहाज से, जो कि आज हम देखते हैं। अक्सर देखा जाए सेलुलर डिफेंस, सेल लेवल पर जो डिफेंस है वर्टिब्रेट का, ये ज़्यादा इन्हांस होता है, वेरी इफेक्टिव होता है केमिकल डिफेंस की वजह से। मतलब कि सेल लेवल पर जो डिफेंस है उसको किसने इन्हांस किया है? केमिकल डिफेंस ने। तो केमिकल डिफेंस से सेलुलर डिफेंस का बढ़ना they are called complement system कहलाता है। अब देखते हैं वो केमिकल कौन से है, वो कौन सी चीज़ है जो क्या करती है, सेल लेवल पे डिफेंस को बढ़ाती है। ये बेसिकली 20 से 30 प्रोटीन्स हैं जो कि लीवर के अंदर बनती है, जो किसको बना रही है, Complement System को बना रही है। ये सारी के सारी सर्कुलेट करती है प्लाज्मा के अंदर। यही प्रोटीन जाके इनकाउंटर करती है, मारती है, अटैक करती है बैक्टीरिया फंगल सेल के ऊपर। यही प्रोटीन सबसे पहले क्या करती है, इन बैक्टीरिया और फंगल सेल के साथ कॉम्प्लेक्स बनाती है मेम्ब्रेन फॉरेन सेल के साथ। फॉरेन सेल कोई भी हो सकता है ना, बैक्टीरिया हो गया, फंगल सेल, तो क्या बनाती है, कॉम्प्लेक्स बनाती है इसकी मेम्ब्रेन के साथ। जब मेम्ब्रेन के साथ कॉम्प्लेक्स बना देती है तो ये इंसर्ट करता है इटसेल्फ इनटू मेम्ब्रेन, अपने आप को इसकी मेम्ब्रेन में दाखिल करता है और एक छोटा सा सुराख डेवलप कर देता है, जैसे कि नेचुरल किलर सेल करते हैं। वो सुराख करने से क्या होगा, जब ये उसकी मेम्ब्रेन में सुराख करता है तो वाटर इंटर होगा उस फॉरेन सेल के अंदर, किसके थ्रू बेटा, पोर्स के। फिर उसके अंदर जब पानी चला जाता ना तो वो स्वेल हो जाता बैक्टीरिया या फंजाई, तो बाद में क्या होता है बेटा, वो बर्स्ट हो जाती है। इस तरह से मारने का जो जिम्मेदारी है ये इस पूरे सिस्टम ने ली है, जिसका नाम क्या, Complement System है। चलिए देखते हैं वो प्रोटीन कौन सी है। एक प्रोटीन का नाम है इंटरफेरॉन, I F N, जो कि साइटोकाइंस के साथ बिलोंग करती है। ये प्रोटीन हमारी बॉडी का डिफेंस सिस्टम बनाती है। इन सारे प्रोटीन को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है और तीन कैटेगरी को हमने आगे फर्दर दो ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया है। तीन कौन सी है, alpha beta gamma. Alpha beta को टाइप वन में रखा गया और गैमा को टाइप टू में रखा गया। अल्फा और बीटा ये दोनों के दोनों पॉलीपेप्टाइड हैं, एक प्रोटीन है जो कि एज अ मैसेंजर के तौर पे काम करती है। इनका काम है प्रोटेक्ट करना उन सेल्स को जो कि मेरे बच्चे इन्फेक्टेड सेल के पास पास है, मतलब विसिनिटी है, जो इन्फेक्टेड सेल्स के पास पास है उन सेल्स को बचाना इन इन्फेक्टेड सेल से कि वो इन्फेक्टेड ना हो जाए। ये सारे प्रोटेक्शन देने वाले कौन है, अल्फा और बीटा है। इवन की इवन ये प्रिवेंट करते हैं कि वायरस की रेप्लिकेशन ना हो, अपनी तादाद ना ज़्यादा कर दे, अपना क्रोमोसोम ना बना दे और प्रोटीन की असेंबली और प्रोटीन आपस में जुड़े ना। तो वायरल रेप्लिकेशन और प्रोटीन की असेंबली में रोकने वाली जो प्रोटीन्स है, एक अल्फा और एक बीटा, ये दो हैं जो कि टाइप वन में रखे गए हैं। टाइप टू में जो गैमा आती है ये बेसिकली बनाने वाले लिम्फोसाइट और नेचुरल किलर सेल्स हैं, ये दो सेल्स हैं जो गैमा को बनाते हैं।
इन दोनों का काम है, या सॉरी गैमा का काम है डिफेंड करना बॉडी को अगेंस्ट इन्फेक्शन और कैंसर। इवन के इवन ये एक्टिवेट करता है हमारे इम्यून सेल्स को, जैसे कि मैक्रोफेजिस हो गया और नेचुरल किलर सेल। तो इनको एक्टिवेट करना जिसकी जिम्मेदारी है बड़ा, उसका नाम क्या है, गैमा है। ये देखिए ज़रा, ये आपके सामने ये पूरा एक जिसका नाम है कि वायरस आपके सेल में जाता है, फिर I F N इसको क्या करता है, इंड्यूस करता है एंटीवायरल प्रोटीन को, और इसको क्या करता है, इसको इनहिबिशन कर देता है वायरल रेप्लिकेशन को। तो जब भी वायरस जाता है उसकी रेप्लिकेशन को रोकने के लिए हमारे सेल्स के अंदर क्या मौजूद होता है बेटा, I F N. I F N का मतलब इंड्यूस एंटीवायरल प्रोटीन है। अब देखते हैं inflammatory response. ये जो inflammatory response है ये काफ़ी लोकलाइज होता है, ये मखसूस जगह पर ये रिस्पॉन्स होता है, ये इवन के नॉन स्पेसिफिक है। कोई भी इन्फेक्शन हो जाए, किसी तरह का भी इन्फेक्शन हो जाए, ये अपना रिस्पॉन्स देता है, ये नॉन स्पेसिफिक है, अगेंस्ट इन्फेक्शन है। अब होता क्या है, जो इन्फेक्टेड सेल्स है ना वो एक केमिकल रिलीज करते हैं जिसको अलार्म सिग्नल का नाम दिया जाता है। एक हिस्टामिन और एक प्रोस्टाग्लैंडिन, ये दो केमिकल प्रोड्यूस होते हैं जहाँ पे इन्फेक्शन होता है। ये केमिकल प्रमोट करते हैं, इन दोनों केमिकल का काम है डायलेट करना लोकल ब्लड वेसल, वहाँ पे ब्लड वेसल को फैला देना। जब वहाँ पे ब्लड वेसल फैल जाती हैं तो इंक्रीज होता है ब्लड फ्लो, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड फ्लो जाता है इंजरी और इन्फेक्शन साइट पर, जो कि वो जगह वार्म गर्म हो जाती है, रेड हो जाती है, स्वेलन हो जाती है और वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा पेन महसूस होना शुरू हो जाती है। जब वहाँ पे ये सारा काम होता है उस दौरान इंक्रीज हो जाती है उस जगह पे परमेबिलिटी ऑफ कैपिलरीज, कैपिलरीज की परमेबिलिटी भी ज़्यादा हो जाएगी। तो कैपिलरीज का सारा केमिकल, सारा जो पानी है या लिक्विड है वो बाहर निकलना स्टार्ट हो जाएगा, वहाँ पे सोजिश हो जाएगी और उस जगह को कहेंगे अडीमा हो चुका है, अडीमा। अब इस अडीमा का करवाने की वजह क्या थी मैं आपको ये बता दूं, ये सारा काम क्यों किया है इन्फेक्शन वाली जगह पे, ये सोजिश क्यों की है, वहाँ पे पेन क्यों हुई है, वहाँ पे अडीमा क्यों हुआ है। वो जो फैगोसाइट सेल्स है ना, फैगोसाइट्स, वो माइग्रेट करते हैं ब्लड से निकल के उस बाहर वाली जगह पे चले जाते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर, जहां पे जाकर वो अटैक करते हैं किसके ऊपर बेटा, बैक्टीरिया के ऊपर। तो सबसे बड़ा रोल क्या हुआ, इस इन्फ्लामेशन से नेक्रोटिक सेल्स सारे रिमूव हो जाते हैं, जो कि नेक्रोटिक है मतलब कि कैंसर करने वाले या नुकसान देने वाले। स्टार्ट करते हैं रिपेयर प्रोसेस और वहाँ पर रिपेयर का प्रोसेस स्टार्ट हो जाते हैं और यही सेल्स, यही इन्फ्लामेशन प्रिवेंट करती है स्प्रेडिंग ऑफ इन्फेक्शन से भी। जज़ाकल्लाह खैर।